नमस्कार मित्रों, स्टेट सर्विसेज क्लासेस में आपका स्वागत है। मुझे उम्मीद है कि आपको ट्राइबल सीरीज़ की वीडियोस पसंद आई होंगी। गाइस प्लीज़ उसको कमेंट एंड शेयर ज़रूर करिएगा and please like and subscribe ज़रूर करिएगा हमारे चैनल को स्टेट सर्विसेज। सो, आज हम बात करते हैं कुछ छत्तीसगढ़ की जनरल इंट्रोडक्शन के बारे में। ये चीज़ मैंने हरिराम पटेल की बुक से ली है, जो एच आर पब्लिकेशन की जो बुक है। तो इसमें हम छत्तीसगढ़ सीरीज़ के बारे में बात करेंगे थोड़ा सा मित्रों, ठीक है। तो अगर मैं छत्तीसगढ़ में बात करूँ इसके बारे में तो थोड़ा सा कि इसका फाउंडेशन कब हुआ था, तो फर्स्ट नवंबर 2000 को हुआ था इसका फाउंडेशन। तो ये मित्रों याद रखिएगा कि इसका एक नवंबर 2000 को फाउंडेशन हुआ था। उस टाइम ये इंडिया का ट्वेंटी सिक्स स्टेट ऑफ इंडिया था जब ये फॉर्म हुआ था। तो और साथ ही में उस टाइम इंडिया के साथ जैसे कुछ और भी, छत्तीसगढ़ के साथ कुछ और भी स्टेट्स उस टाइम बने थे। इनमें से उत्तराखंड है, झारखंड है, ये नवंबर में ही बने थे। उत्तराखंड जो कि उत्तर प्रदेश से अलग होके बना था, झारखंड जो कि बिहार से अलग होके बना था। Then twenty ninth state Telangana बना था। अभी प्रेजेंट टाइम में मित्रों अगर मैं बात करूं कि इंडिया में कितने कुल स्टेट्स हैं तो 28 स्टेट्स हैं, याद रखिएगा आप, ठीक है, क्योंकि जे एंड के अब यूटी में बन गया है, ठीक है। तो पहले 29 से वो 28 हो गया और 8 अभी यूटीज़ हैं। अब 8 यूटीज़ इसलिए क्योंकि जो दादरा एंड नगर हवेली जो स्टेट, जो यूटी थी, जो दादरा नगर हवेली, अब उनको मर्ज कर दिया गया है और ये मर्जिंग 26 जनवरी 2020 को हुआ था। तो मित्रों ये याद रखिएगा, मे बी कहीं भी किसी भी एग्जाम में अगर आ जाता है तो आप इसको याद रखिएगा कि छत्तीसगढ़ की अभी प्रेजेंट टाइम में 28 स्टेट्स हैं और 8 यूटीज़ हैं। मित्रों ये काफ़ी एक अच्छी इन्फॉर्मेशन मुझे लगी थी तो मैंने आपसे शेयर कर दिया। उसके बाद मित्रों अगर बात करते हैं तो फॉर्मेशन ऑफ स्टेट कब हुआ था, तो ये नाइन्थ फाइव ईयर प्लान में हुआ था इस छत्तीसगढ़ का, ठीक है। और ये 1997 टू 2002 में ये नाइन्थ फाइव ईयर प्लान था। तो अगर मैं भी कभी पूछे फाइव ईयर प्लान में किस फाइव ईयर प्लान में छत्तीसगढ़ की स्थापना हुई थी या फाउंडेशन हुआ था, फॉर्मेशन हुआ था, देन उसको हम कहेंगे नाइन्थ फाइव ईयर प्लान में। अगर छत्तीसगढ़ की कैपिटल की बात करते हैं तो ये है आपका नवा रायपुर, जिसको अटल नगर भी कहते हैं। और इस Madhya Pradesh state reorganisation act 2000 के तहत ये हुआ था। मदर स्टेट आपका मध्य प्रदेश है। राज्यसभा की अगर सीट की बात करें, अगर मित्रों राज्यसभा की सीट की बात करें तो राज्यसभा की कुल सीट है पाँच। तो आप इसको इस तरह से याद करिएगा, पाँच ग्यारह नब्बे, मतलब कि पाँच हो गया राज्यसभा का, ग्यारह हो गया लोकसभा का और नब्बे हो गया लेजिस्लेटिव असेंबली का। अब चूँकि छत्तीसगढ़ जो है बाइकैमरल लेजिस्लेचर नहीं है, ठीक है, वहाँ पे यूनिकैमरल है, मतलब एक ही है, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, पाँच ग्यारह नब्बे ऐसे याद रखिएगा आप, ठीक है। इस तरह से एक रेशियो में हम याद करते हैं तो हमें याद हो जाता है। तो पाँच ग्यारह नब्बे, ठीक है ना, तो इस तरह से आप प्रकार से आप इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर <clears throat> हाई कोर्ट में बात करते हैं तो छत्तीसगढ़ की हाई कोर्ट कब बनी थी मित्रों? तो छत्तीसगढ़ की हाई कोर्ट जो है आपकी बिलासपुर में है, तो ये याद रखिएगा, रायपुर में हाई कोर्ट नहीं है, बिलासपुर में है, ठीक है। और ये नाइनटीन्थ रैंक पे बनी थी और फर्स्ट नवंबर 2000 को हाई कोर्ट भी गठन, हाई कोर्ट की भी फाउंडेशन रखी गई थी। प्रेजेंट टाइम में इसके पी आर रामचंद्रन मेनन जो हैं इसके चीफ जस्टिस हैं बिलासपुर हाई कोर्ट के, तो ये याद रखिएगा। रेलवे सर्कल भी है जो कि बिलासपुर में है, एस ई सी आर। फिर से रेवेन्यू सर्कल बिलासपुर में है। गवर्नमेंट का प्रिंटिंग प्रेस राजनांदगांव में है, ठीक है। और बारली लिपि की जो प्रेस है वो टिफरा बिलासपुर में है। जो सबसे लार्जेस्ट डिवीज़न है पांच डिवीज़नों में वो है बस्तर, जिसमें सेवन डिस्ट्रिक्ट है। और जो सबसे लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट एरिया वाइज है मित्रों, ये याद रखिएगा, ट्वेंटी एट डिस्ट्रिक्ट में जो राजनांदगांव है ये सबसे, इसका नाम भी सबसे बड़ा है ना, तो ऐसे करके राजा इसका कर लीजिएगा, ऐसे कोट करके, राजा तो सबसे भाई बड़ा होता है, राज है आगे तो, तो लार्जेस्ट डिस्ट्रिक्ट एरिया वाइज में आपका राजनांदगांव है। और डिवीज़न में कौन सा है? बस्तर। बस्तर जो आपका सदर्न पार्ट में है, जो जैसे अगर ये छत्तीसगढ़ हुआ तो हम ये मान लेते हैं ये साउथ वाला पार्ट, ठीक है जी। तो ये जो बस्तर डिवीज़न है ये सबसे बड़ा डिवीज़न है। और डिस्ट्रिक्ट में राजनांदगांव जो बड़ा है और स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट दुर्ग है, ठीक है, दुर्ग सबसे स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट है। लार्जेस्ट जो तहसील है वो है पोड़ी उपरोड़ कोरबा। ये पोड़ी उपरोड़ा, ये कोरबा, ये थोड़ा याद रखना पड़ेगा आपको। लार्जेस्ट ब्लॉक है आपका बिल्हा, ठीक है। सबसे ज़्यादा <clears throat> अगर तहसील किसके पास है तो जंजीर चंपा के पास है, तो ये भी थोड़ा सा एक अपना याद रखिएगा। फिर से डिस्ट्रिक्ट हैविंग लिस्ट तहसील नारायणपुर, इसको भी आप याद कर सकते हैं, ठीक है। Rice bowl of India union, Indian union को छत्तीसगढ़ को कहते हैं कि ये राइस बाउल है, ठीक है। तो ये भी एक याद रखिएगा मित्रों, छत्तीसगढ़ को rice bowl of Indian union भी कहते हैं, ठीक है जी। Area of Chhattisgarh with respect to country 4.1% है मित्रों, तो ये एक याद रखिएगा, चार दशमलव ग्यारह परसेंट है एरिया ऑफ छत्तीसगढ़ पूरे कंट्री का। अच्छा, अगर पूछते कि एमपी से अलग होने के बाद छत्तीसगढ़ का कितना एरिया बना, तो 30.47%। तो मित्रों इसको याद रखिएगा, चार पॉइंट ग्यारह जो है कंट्री उसके हिसाब से। रैंक ऑफ छत्तीसगढ़ की अगर बात करें इंडियन यूनियन में तो नौवां स्थान पे है एरिया वाइज में। सब सबसे पहले राजस्थान है, देन एमपी है, फिर महाराष्ट्र है, उत्तर प्रदेश, गुजरात, कर्नाटका, ये सब सीरीज़ में। अगर area of the world India की बात करें two point one eleven eleven है और पॉपुलेशन भी सेम है 2.11। मित्रों तो ये याद रखिएगा 2.11% पॉपुलेशन है जो कि इंडियन के टोटल एरिया है वर्ल्ड का। तो एक काफ़ी एक you know काफ़ी एक अच्छा आपको मिल गया, ठीक है। उसके बाद से मित्रों अगर बात करते हैं एंथ्रोपोलॉजी म्यूजियम कहाँ है, तो जगदलपुर में है ये, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, थोड़े से कुछ छोटे मोटे हैं आपके जानकारी के लिए मित्रों। उसके बाद आते हैं कि छत्तीसगढ़ के कुछ इंपॉर्टेंट प्लेसेस कौन-कौन से हैं, जैसे कि बुक में भी दे रखा है। तो वाराणसी और काशी ऑफ छत्तीसगढ़ खारूद को कहते हैं। खरौड़ जो है, खारूद, खरौड़, इसको खरौड़ कहिए आप, ये जो है आपका, अ, इसको काशी कहते हैं, ठीक है। तो काशी से के और खरौद से के, तो ये थोड़ा सा इसको जानने वाली बात है, ठीक है।
के से काशी और के से करोड़। तो मित्रों इस तरह से इसको हम थोड़ा सा इसको हम समझ सकते हैं। कश्मीर ऑफ छत्तीसगढ़ याद रखिएगा, चैतुरगढ़ को कहते हैं कश्मीर ऑफ छत्तीसगढ़। तो मित्रों ये क्वेश्चन आने की संभावना है, प्लीज़ इसको याद कर लीजिएगा। कश्मीर वाला चैतुरगढ़ को कहते हैं जो कि कोरबा में है। चित्तूर ऑफ छत्तीसगढ़ कौन है भाई? लाफागढ़ है जो कि कोरबा में है। साल फॉरेस्ट कहाँ है सबसे मैक्सिमम? जाहिर सी बात है, तो आइलैंड ऑफ साल फॉरेस्ट बस्तर को कहते हैं। खजुराहो छत्तीसगढ़ भूरमदेव को, ये याद रखिएगा, ये सब मतलब काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रयाग ऑफ छत्तीसगढ़ ये है आपका राजिम कन्फ्लुएंस, जहाँ पे महानदी, पैरी और सोंधपुर नदी का कन्फ्लुएंस होता है। तो इसको हम एम पी एस से शॉर्टकट बना सकते हैं, या फिर आप इसको एस पी एम भी बना सकते हो, होता है ना सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर, तो आप ये भी कर सकते हैं सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर प्रयाग में होता है, मतलब कि प्रयाग ऑफ छत्तीसगढ़ कौन है? एस पी एम है। जैसे जो एस पी एम आपने नाम सुना है, सस्पेंडेड पार्टिकुलेट जो मैटर होता है, जो कि एयर पॉल्यूटेंट है एक। नॉलेज ऑफ कैपिटल क्या है भाई? नॉलेज हब ऑफ कैपिटल, जो यहाँ सबसे ज़्यादा लोगों के पास नॉलेज है वो है आपका भिलाई। भिलाई में लोग सबसे ज़्यादा नॉलेज है, मतलब वहाँ पे एक काफ़ी नॉलेजेबल लोग रहते हैं, या फिर कहें कि एक एजुकेशन सेंटर एक टाइप का कहिए, या नॉट एजुकेशन सेंटर बट इसको हम कह सकते हैं एक नॉलेज हब कैपिटल है, ठीक है, वहाँ पे काफ़ी। उसके बाद से एक और क्वेश्चन हमेशा आता है कि भाई शिमला ऑफ छत्तीसगढ़ किसको कहते हैं? तो वो मणिपात को कहते हैं। मणिपात कहाँ है? सरगुजा में है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, मणिपात शिमला ऑफ, ये वैसे कई बार आ चुका है बट फिर भी आप स्टिल याद रखिएगा इसको। अब यहाँ पे क्या है ना कि शिमला, यहाँ पे शिमला जैसे कंडीशन हो जाती है टेम्परेचर की, इसलिए इसको शिमला ऑफ छत्तीसगढ़ कहते हैं। नागलोक ऑफ छत्तीसगढ़ तपकरा है जशपुर। नागलोक इसलिए क्योंकि यहाँ पे स्नैक्स काफ़ी ज़्यादा मिलते हैं। चेरापूंजी ऑफ छत्तीसगढ़ कौन है? ये अबू जमाद माउंटेन, ये नारायणपुर में है गाइज, तो इसको याद रखिएगा, अबू जमाद माउंटेन नारायणपुर में है। तो चेरापूंजी है तो इसको आप चेरापूंजी में सी आता ही है तो इसको सी ए एम करके याद रखिएगा, कैम करके, मतलब याद हो जाएगा आपको, ठीक है। तो चेरापूंजी ऑफ छत्तीसगढ़ है आपका अबू झमाद, बड़ा नाम है, ऐसे ही आप पहचान लोगे, ठीक है। ओल्डेस्ट टेम्पल ऑफ छत्तीसगढ़ कौन है? देवरानी जेठानी टेम्पल, ये याद रखिएगा कि ओल्डेस्ट टेम्पल ऑफ छत्तीसगढ़ कौन है? देवरानी जेठानी टेम्पल है, जो कि तालागांव बिलासपुर में है, ठीक है। तो ये मित्रों काफ़ी एक इंपॉर्टेंट था। उसके बाद सिटी ऑफ स्क्वायर किसको कहते हैं? तो सिटी ऑफ स्क्वायर मित्रों जगदलपुर को कहते हैं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा आप, सिटी ऑफ स्क्वायर्स कौन होता है? जगदलपुर है। सिटी ऑफ टैंक्स रतनपुर को कहते हैं। सिटी ऑफ टेम्पल्स आरंग को कहते हैं, ये याद रखिएगा मित्रों, सिटी ऑफ टेम्पल्स आरंग को कहते हैं। ये क्वेश्चन आया नहीं है बट इस बार आने का संभावना है। City of temples and ponds कौन है? रतनपुर। मित्रों ये जरूर आप याद रखिएगा। सिटी ऑफ टैंक्स याद रखिएगा रतनपुर को, क्योंकि टैंक्स और पॉन्ड्स इस समय काफ़ी गवर्नमेंट की, किसी भी गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ में रहती है। तो सिटी ऑफ टेम्पल्स आरंग है, सिटी ऑफ। तो इस तरह से मित्रों कुछ छोटा मोटा अपना छत्तीसगढ़ के बारे में ओवरव्यू हुआ। फिर हम आगे चलते हैं वाइल्ड लाइफ ऑफ छत्तीसगढ़ के बारे में, ठीक है मित्रों। तो वाइल्ड लाइफ ऑफ छत्तीसगढ़ के बारे में बात अगर करते हैं हम, तो नंबर ऑफ जो नेशनल पार्क्स इन छत्तीसगढ़ हैं वो मित्रों तीन है, ठीक है, तीन नेशनल पार्क हैं। और बिगेस्ट नेशनल पार्क है गुरु घासीदास, जो कि कोरिया और सूरजपुर में है, ठीक है, ये कोरिया और सूरजपुर में है। ये गुरु घासीदास पार्क को याद रखिएगा, ये काफ़ी न्यूज़ में रहा है, ठीक है। इसको अभी टाइगर रिजर्व बनाने की भी बात हो रही है, ठीक है ना, तो ये थोड़ा सा एक न्यूज़ में है। स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क कौन है? कांगेर वैली में है, जो कि बस्तर में है। First national park of Chhattisgarh कौन है? इंद्रावती नेशनल पार्क, जो कि बीजापुर में है। बीजापुर किससे बाउंड्री मिलता है? महाराष्ट्र से मिलता है मित्रों, इसको याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद से number of sanctuaries in Chhattisgarh, total अगर सेंचुरी की बात करते हैं तो वो इलेवन है। बिगेस्ट सेंचुरी कौन है? तो तामोरो पिंगला, जो कि सूरजपुर में है। तो मित्रों ये काफ़ी बड़ा नाम है, तो इससे ही आप लगा लीजिएगा कि बिगेस्ट सेंचुरी तो होगा ही, एस टी करके जो भी आप इसको कर लीजिएगा, सेंचुरी से एस और एस से टी, तो इसका है तामोर पिंगला, और ये कहाँ है? सूरजपुर में है मित्रों, तो इसको याद रखिएगा। स्मॉलेस्ट सेंचुरी कौन है? तो जसपुर में है, बादल खोल में है, ठीक है, बादल खोल में है, जसपुर में है, ठीक है मित्रों। उसके बाद से एक और आता है आपका oldest sanctuary of the Chhattisgarh, ये कौन सा है मित्रों? तो सीतानड़ी और धमतरी में है, ठीक है। न्यूएस्ट सेंचुरी एक याद रखिएगा, कुछ कुछ नई नई चीज़ें ही ज़्यादा याद रखेंगे, सब तो पढ़ना थोड़ा सा संभव हो जाता है, बट न्यूएस्ट सेंचुरी कौन सा है? भोरामदेव है, जो कि कवर्धा में है। First bio reserve of Asia कौन सा? कांगेर वैली था, लेकिन करंटली इसको नहीं रखा गया है, चूँकि करंट बायो रिजर्व में अचर सॉरी अचनकार में और जो अमरकंटक जो उसको कहते हैं, तो अचनकार में ये आता है, जो कि फोर्टीन्थ बायो रिजर्व है और जो कि 2005 में अनाउंस हुआ था। तो मित्रों ये करंट बायो रिजर्व रिजर्व है जो अचनकमार वाला जो एरिया आता है, ठीक है मित्रों, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट आता है रिवर्स इन छत्तीसगढ़। तो रिवर्स इन छत्तीसगढ़ की बात करते हैं तो मित्रों जो गंगा ऑफ छत्तीसगढ़ किसको कहते हैं? तो महानदी को कहते हैं, ये याद रखिएगा। लाइफ लाइन ऑफ बस्तर कौन है? इंद्रावती है। Life line of Surguja Rihand है। तो मित्रों इस तरह से कुछ इसको याद करना पड़ेगा। अच्छा, सरगुजा का अगर नहीं याद होगा तो रुपीज़ होता है ना, तो आर एस से इसको आप या फिर आर एस और भी आपको पता होगा कि आर एस रॉयल स्टैग क्या होता है, वो तो आप ऐड में देखते ही हैं। और ये लाइफ लाइन ऑफ बस्तर मैं रिवर वाले सीरीज में आपको बताऊंगा, अभी ज़्यादा इंट्रोडक्शन देने की जरूरत नहीं है। तो life in the life line of जो बस्तर है वो इंद्रावती नदी है, और लाइफ लाइन जो लॉन्गेस्ट रिवर है जो महानदी 800, ये दो सौ छियासी किलोमीटर इन छत्तीसगढ़ में है। अब longest flowing river in Chhattisgarh कौन है? ये थोड़ा सा याद रखिएगा, शिवनाथ रिवर है। कभी भी गाइज इंद्रावती या महानदी में कंफ्यूज मत होइएगा। शिवनाथ रिवर है 290 किलोमीटर और ये महानदी कितना है? दो सौ छियासी। तो देखिए मित्रों चार किलोमीटर की वजह से शिवनाथ रिवर सबसे लंबी हो जाती है। उसके बाद मित्रों बात करते हैं most polluted river in Chhattisgarh, तो वो है संखनी, जो कि दंतेवाड़ा में है। अच्छा, नायगरा ऑफ इंडिया, नायगरा चूँकि सबसे जो नायगरा ऑफ इंडिया है जो उसको सबसे कहते हैं मतलब कि हाईएस्ट वाटरफॉल है, तो चित्रकूट जो वाटरफॉल है जो वाइडेस्ट ऑन इंद्रावती रिवर पे है मित्रों, तो ये आप इसको याद रखिएगा, जो कि बस्तर में है, ठीक है। तो नायगरा ऑफ इंडिया किसको कहते हैं? चित्रकूट चित्रकूट वाटरफॉल को कहते हैं। तो ये एकदम आप इसको तो याद ही कर लेना होगा आपको, ठीक है मित्रों। तो ये याद रखिएगा। फर्स्ट अवार्डी और ऑनर्स के बारे में बात करते हैं तो फर्स्ट पद्मश्री अवार्डी छत्तीसगढ़ के थे मुतकुदुर पांडे। अच्छा, अभी प्रेजेंट टाइम में जो चौहान जी हैं उनको मिला है पद्मश्री, तो उनको थोड़ा याद रखिएगा, मदन चौहान को। First female Padmashri awardee of Chhattisgarh Teejan Bai. ये उतना कुछ नहीं है, थोड़ा सा आप, आप देख लीजिएगा, ऑल्दो अगर आ गया तो आपकी किस्मत अच्छी है या ख़राब है, इस तरह के क्वेश्चन अगर पूछ <laughs> लेते हैं तो। आ, वैसे मैं एक बार बोल देता हूँ overall. First female Padmashri awardee कौन है? तीजन बाई हैं। फर्स्ट पद्म आ, क्या कहते हैं इसको, first Padma Bhushan awardee of Chhattisgarh Habib Tanvir हैं। First female Padma Bhushan awardee Teejan Bai हैं। तीजन बाई का नाम याद रखिएगा, फीमेल के केस में अगर आता है तो तीजन बाई का नाम आएगा, ठीक है। First Padma Vibhushan awardee of Chhattisgarh Teejan Bai. First recipient of Mini Mata award Shri Binni Bai. First recipient of doctor Khubchand Baghel award Shrikant Govardhan. First recipient of Pandit Ravishankar Shukla award ये Keyur Bhushan. First recipient of Pandit Sundarlal Sharma award Vinod Kumar Shukla, और शर्मा से शुक्ला ऐड करिएगा भाई। First recipient of Gunadhur award ये है आशीष अरोड़ा, वॉलीबॉल से संबंधित हैं, ठीक है। First female author of Chhattisgarh ये याद रखिएगा मित्रों निरुपमा शर्मा, ठीक है, इनका थोड़ा सा नाम आप याद रखिएगा। इंडस्ट्रीज इन छत्तीसगढ़ की बात करते हैं तो पहला इंडस्ट्री जो छत्तीसगढ़ में था बीएनसी यानी कि बंगाल नागपुर, ये वे वाला एरिया था आपका इंडस्ट्री में। ये एक कॉटन मिल था जो कि राजन गांव में एस्टेब्लिश किया गया था, ठीक है। उस समय बलराम दास कंटेम्प्रेरी रूलर थे उस टाइम के। First jute mill of Chhattisgarh कौन था मित्रों? मोहन जूट मिल जो कि रायगढ़ में है, ठीक है। रोहन, ये याद रखिएगा, मोहन जूट मिल रायगढ़ में है, उन्नीस सौ पैंतीस में लगाया गया था। First sugar factory of Chhattisgarh कौन है? कवर्धा है मित्रों, ये कवर्धा याद रखिएगा। यहाँ पे इथेनॉल जो ब्लेंडिंग प्रोग्राम का जो चल रहा है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, तो यहाँ पे इथेनॉल का प्रोडक्शन हो रहा है, ठीक है। और सॉरी बायोफ्यूल का मतलब यहाँ पे ऐसा प्रोडक्शन किया जा रहा है, ठीक है। इथेनॉल भी होता ही है, तो कवर्धा में याद रखिएगा मित्रों। फर्स्ट सीमेंट फैक्ट्री कौन है? एसीसी की, जो कि जामुल दुर्ग में है। बिगेस्ट स्टील प्लांट ऑफ, ये भिलाई स्टील प्लांट है, एशिया 1955 में बनाया गया था, जो कि सेकंड फाइव ईयर प्लान में इसको एस्टेब्लिश किया गया था मित्रों। तो ये स्टील प्लांट के मामले में थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। Biggest producer of sponge iron ये है जिंदल स्टील पावर लिमिटेड, जो कि रायगढ़ में है मित्रों, ठीक है। तो ये एक इंडस्ट्रीज के बारे में थोड़ा बहुत एक ओवरव्यू हुआ, ठीक है जी। उसके बाद मित्रों आते हैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में। तो ये भी चूँकि काफ़ी डायनेमिक चीज़ है, बट हम इसको चाहेंगे शॉर्ट में एक बार ओवरव्यू दे देने का, बाद में तो हिस्ट्री वाले सेक्शन में हम जब जाएंगे तो इसको कंप्लीट करेंगे। तो फर्स्ट रीजनल डायनेस्टी कौन थी मित्रों? तो ये थी आपकी राज राज <clears throat> सॉरी राजश्री तुल्य कूल डायनेस्टी, जिसका आरंग कैपिटल था, ठीक है मित्रों। आरंग में सबसे ज़्यादा, जो कि रायपुर में सबसे ज़्यादा टेम्पल भी आरंग में मिलते हैं, तो राजरस सीतु लया कूल डायनेस्टी था, ठीक है। फर्स्ट कलचुरी रूलर कौन था? काली रंग कालिंगराज। तो ये याद रखिएगा, कलिंगराज जो था, ठीक है, ये पहला कालुची रूलर था। फर्स्ट मराठा रूलर कौन था? तो भीमाजी भोसले। तो इस तरह से याद रखिएगा। फर्स्ट सूबेदार महिपत राव दिनकर, फर्स्ट जिलेदार कृष्णा राव अप्पा, ठीक है। फर्स्ट ब्रिटिश सुपरिटेंडेंट कौन था? कैप्टन एडमंड था, ठीक है। फर्स्ट डिप्टी कमिश्नर कौन था? चार्ल्स इलियट था। फर्स्ट फीमेल रूलर कौन थी भाई? प्रफुल्ला कुमारी देवी। और फर्स्ट ट्राइबल रिवोल्ट, ये तो याद रखिएगा, ये क्या होता है? हलबा रिवोल्ट था आपका, ठीक है। हलबा रिवोल्ट, हलबा जो ट्राइब होते हैं, ठीक है, ये उससे संबंधित है। और ये सत्रह सौ चौहत्तर और सत्रह सौ सतहत्तर के बीच में हुआ था ये, ठीक है मित्रों। अगर लैंग्वेज की बात करते हैं हम छत्तीसगढ़ के लैंग्वेज के बारे में, तो जो सबसे एंशिएंट लैंग्वेज ऑफ छत्तीसगढ़ है मित्रों, वो है आपका कोशाली, वो आपका कोसाली है। और मोस्ट स्पोकन जो लैंग्वेज है वो आपका है छत्तीसगढ़ी। तो ये मित्रों थोड़ा याद रखिएगा आप। और ट्राइबल लैंग्वेज सबसे ज़्यादा हल्बी बोली जाती है, ट्राइबल लैंग्वेज छत्तीसगढ़ हल्बी होता है। लैंग्वेज स्पोकन बाई उरांव जो है वो कुदुक है, तो इसको यूके करके आप शॉर्टकट बनाइएगा, ठीक है, यूके मतलब कुडुक, ठीक है। फिर language spoken by Kondh tribe में कुई, कोंध वाले कुई बोलते हैं, तो कुई कोंध इसको के के करके आप दिमाग में रखिएगा। कॉन्टैक्ट लैंग्वेज ऑफ बस्तर कौन है भाई? हल्बी है, ये याद रखिएगा, ये तो मतलब इंपॉर्टेंट फैक्ट है। बस्तर में क्या बोला जाता है? हल्बी, ठीक है, तो ये हल्बी वाला याद रखिएगा, Halbi is spoken in Bastar. फिर लैंग्वेज ऑफ जशपुर एरिया क्या है? शादरी है, तो ये भी याद रखिएगा। Language of Bastar area Gondi, Halbi, Bhatri, Dorli, मतलब ये चार लैंग्वेज बोलते हैं इसको। बी डी जी एच भी आप करके आप इसको शॉर्टकट अपना बनाइए, है ना, या इसको, इसको ऐसे बना सकते हैं जी एच बी डी, या फिर इसको भारत के गोंड, हल्बी, दोरली ऐसे करके बनाइए, या B D A G H बनाइए बस्तर का, बी से बस्तर और बस आपको डी जी एच करना है, ठीक है, मतलब डी पहले आएगा फिर जी आएगा फिर एच आएगा, तो इस तरह से आप बना लीजिएगा। लैंग्वेज ऑफ सुकमा एरिया कौन है गुरु? दोरली है, तो ये आप याद रखिएगा मित्रों। तो कुछ ये लैंग्वेज के बारे में ओवर थोड़ा सा है। अच्छा, अब हम तो कुछ मिसलेनियस फैक्ट में जाएंगे मित्रों। अगर हम मिसलेनियस फैक्ट में जाते हैं तो जो मैक्सिमम रेनफॉल होता है वो अबू झमान जो कि नारायणपुर का एरिया है वहाँ पे 187 सेंटीमीटर होता है रेनफॉल। मिनिमम रेनफॉल कहाँ होता है मित्रों? कवर्धा में होता है, क्योंकि मैकाल रेंज जो है यहाँ पे रेन शेडो बना देता है, ठीक है। जैसे ये मान लीजिए ये मैकाल रेंज हुआ तो ये इधर वाला एरिया में ड्राई एरिया हो जाता है जो कि कवर्धा वाला एरिया होता है। करंट मैप जो है 1905 में फॉर्म हुआ था। फर्स्ट कंसेप्ट छत्तीसगढ़ का किसने दिया था? सुंदरलाल शर्मा ने दिया था। सुंदरलाल से याद रखिएगा छत्तीसगढ़, सुंदरलाल छत्तीसगढ़ को सुंदर करना चाहते थे, इसने कंसेप्ट रखा था। फर्स्ट जंगल सत्याग्रह कौन था? शियाहवा में था जो कि धमतरी में हुआ था, ये याद रखिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद kind of folk song in Chhattisgarh, तो ददरिया जो है लव संग होता है छत्तीसगढ़ का। क्लाइमेट ऑफ छत्तीसगढ़ कैसा है गुरु मित्रों? ये क्लाइमेट ऑफ छत्तीसगढ़ है tropical monsoon climate. Largest rock formation in Chhattisgarh Archaean rock है, ये याद रखिएगा, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट है जो आर्कियन रॉक से छत्तीसगढ़ का बना हुआ है, ठीक है मित्रों, तो ये याद रखिएगा।
उसके बाद आता है लार्जेस्ट ट्राइब गोंड। मित्रों जैसे हमने पहले ही डिस्कस करा था कि गोंड जो है ऑलमोस्ट 56 परसेंट है। फर्स्ट किसान मेला कहाँ लगा था? राजनांदगांव में लगा था 2010 में। Tiger kid of Chhattisgarh Chendru Mandavi को कहते हैं, ठीक है, चेंद्रू मांडवी को। तो मित्रों ये भी याद रख लीजिएगा। मित्रों क्या है ना, जो जो भी मैं बता रहा हूँ ना, आप इसको बार बार सुनिएगा, आप सुनिएगा ना तो आपके दिमाग में सेट हो जाएगा। खासकर जब आप सोते हैं, लेटते हैं, पढ़ने का मन नहीं कर रहा है, वीडियो प्ले किया उसको सुन लिए। Naming of Chhattisgarh and its different interpretation, इसके बारे में बातें तो जे बी जो वेलगार हैं वो बताते हैं कि during the time of Jarasandh 36 families migrated and settled here where there were 36 houses या 36 घर बने थे, तो इसलिए इसका नाम छत्तीसगढ़ हो गया है ना। तो ये जे बी वेलगर का है कि जरासंध जो था उसने, ठीक है, ड्यूरिंग द जरासंध के समय में इस तरह से हुआ था। तो जे बी वेलगर से जरासंध वाला और छत्तीस फैमिली वाला ये याद रखिएगा। हीरा लाल जी कहते हैं कि during the Mahajanapada Chhattisgarh came under the Chedi Mahajanapada, ठीक है, और इसलिए Chedisgarh was said to be the Chhattisgarh. Historian Sejm है जिनका काफ़ी लिया जाता है, उन्हें बताते हैं कि कलचुरी रूलर जो कल्याण साई था उसने छत्तीस फोर्ट बनाए थे इस एरिया में, ठीक है, under the Jambandi practice which was which were divided into eighty eighty citadels in the north and the south of the Shivnath river. Shivnath river is the longest river in the 290 kilometre है ये रिवर, याद रखिएगा मित्रों, ठीक है। On the basis of 36 fort ये आपका नेम्ड ऑफ छत्तीसगढ़ पड़ा था। तो इस तरह से इसको बात तो ये ये कल्याण साई वाला थोड़ा सा आप याद रखिएगा मित्रों। एंशिएंट नेम ऑफ छत्तीसगढ़ के बारे में बात करें तो, तो ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट है। तो बताते हैं रामायण एरा में दक्षिण कोशाल था और ठीक है सेंट्रल एरिया को कहते थे, महाभारत को कोशाल, महाभारत में कोशाल कहते थे, ठीक है। गुप्त एरिया में इसको कोशाल दक्षिण पंथ भी कहते थे, कनिंगम महाकोशाल कहता है, ह्यूएन त्सांग इसको किया सालो कहता है। तो ये याद रखिएगा मित्रों, ये जो ह्यूएन त्सांग जो है ये आया था तो इसको किया सोलो भी कहता था, ठीक है। तो ये हमारे लिए थोड़ा एक जानने योग्य बातें हैं, ठीक है। ओके मित्रों, वीडियो कैसे लगा प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, मुझे कमेंट करके बताइएगा। आगे की वीडियोस और हम अपलोड करेंगे। और तब तक के लिए मित्रों आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।